सब्सक्राइब करें मेरा channel super technology, latest videos के लिए बेल आइकॉन दबाएं।
Welcome to my channel super technology. मेरा नाम मनदीप दुल्ट। दोस्तों, अगर आप टीचर हो या फिर आप स्किल Trainer हो और आप अपने ब्रांड नेम एंड लोगों के साथ ऐप क्रिएट करवाना चाहते हो तो ये ऐप आपको classplus क्रिएट करके देगा। जी हाँ, classplus आपको ऐप क्रिएट करके देगा और ये ऐप प्ले स्टोर पे अवेलेबल होगी, जिससे आपका इंस्टीट्यूट पैन इंडिया तक स्प्रेड हो जाएगा और आपके इनकम के बहुत ही ज्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं, क्योंकि ये इंस्टीट्यूट आपका अभी आपके सिटी तक ही सीमित नहीं होगा और ये इंस्टीट्यूट आपका पैन इंडिया तक स्प्रेड हो जाएगा। दोस्तों, यहाँ तक मुझे पता चला है कि बहुत सारे टीचर्स अपने ब्रांड नेम से ऐप क्रिएट करवा के up to 2 lakh rupees per month earn कर रहे हैं। दोस्तों, अपने ब्रांड नेम से ऑनलाइन इंस्टीट्यूट क्रिएट करने का सबसे बड़ा फायदा है कि जैसे प्रीवियस टाइम में लॉकडाउन लगा था तो सबसे बड़ा नुकसान टीचर्स की सैलरीज का हुआ था। अगर आपका खुद का ऑनलाइन इंस्टीट्यूट होगा तो आप इस नुकसान से बच सकते हो। अभी हम बात करने वाले हैं ऐप के फीचर्स की। जो भी आप ऐप क्रिएट करवाओगे तो आपको वहां पे एक स्टोर की ऑप्शन मिलेगी। दोस्तों, आप अपनी ऐप के स्टोर में अपना खुद का कंटेंट अपलोड करके अर्न कर सकते हो। यहाँ पे आप पीडीएफ या फिर वीडियोस को आपने एक ही बार अपलोड करना है और आप लाइफ टाइम के लिए अर्न कर सकते हो। यहाँ तक मुझे पता चला है कि कुछ टीचर अपना कंटेंट अपलोड करके यहाँ पे up to 2 lakh rupees per month earn कर रहे हैं। और दोस्तों, आप इस ऐप पे ऑनलाइन क्लासेस ले सकते हो। आपको कोई भी एक्सटर्नल ऐप डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है। आप यहाँ पे बैच क्रिएट कर सकते हो, अटेंडेंस ले सकते हो, ऑनलाइन एग्जाम ले सकते हो, स्टूडेंट्स के लिए Study Material अपलोड कर सकते हो। दोस्तों, आपको अपनी ऐप में ग्रो टैब की ऑप्शन मिलेगी। यहाँ पे आपको टेम्पलेट्स मिलेंगे। इन टेम्पलेट्स की हेल्प से आप बहुत ही अट्रैक्टिव पोस्टर्स क्रिएट कर सकते हो। इन पोस्टर्स को आप अपने इंस्टीट्यूट की एडवर्टाइजमेंट के लिए सेंड कर सकते हो, किसी ओकेजन पे स्टूडेंट के साथ विशेष शेयर कर सकते हो। दोस्तों, अभी हम देखने वाले हैं इस ऐप में सभी फीचर्स को वन बाय वन कैसे यूज करना है। ये सभी देखने के लिए बने रहे मेरे video के एंड तक।
दोस्तों, जिस नाम से भी आप classplus से ऐप क्रिएट करवाओगे उसी नाम से ऐप प्ले स्टोर में अपलोड हो जाएगी। तो अभी यहाँ पे मेरे पास जो ऐप है वो है लर्नर 360। जो आप अपने नेम से ऐप को क्रिएट करवाओगे वो आपके नाम से होगी। दोस्तों, video को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि classplus आपको 5 एक्सेस देता है: admin, teacher, receptionist, student and parents. दोस्तों, लेफ्ट फ़ोन को मैं टीचर फ़ोन यूज़ करूँगा, राइट फ़ोन को मैं स्टूडेंट फ़ोन यूज़ करूँगा।
सबसे पहले आपने प्ले स्टोर को ओपन करना है। जिस नाम से भी आपने ऐप क्रिएट किया है आपने उस ऐप को अपने फ़ोन में एंड अपने स्टूडेंट के फ़ोन में इंस्टॉल करवा देना है। जैसे मेरे पास यहाँ पे ऑलरेडी ऐप इंस्टॉल्ड है लर्न 360 के नाम से। उसके बाद आपने यहाँ पे अपना फ़ोन नंबर एंटर करना है, प्रोसीड सिक्योरली पे क्लिक कर देना है। आफ्टर that आपके पास ओटीपी रिसीव होगा, आपने उस ओटीपी को यहाँ पे एंटर कर देना है, वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही आप वेरीफाई करोगे तो आपका यहाँ पे साइन इन हो जाएगा। दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पे शो होगा होम। होम पे आपको classplus की तरफ से जो भी अपडेट्स होगी यहाँ पे आपको शो होती रहेंगी। होम के बाद यहाँ पे शो होगा बैच। दोस्तों बैच से पहले हम स्टोर देखेंगे। दोस्तों स्टोर पे आप अपने कंटेंट को अपलोड कर सकते हो, Study Material को अपलोड कर सकते हो, वीडियोस को आप अपलोड करके सेल कर सकते हो, जिससे आपकी अर्निंग एंड रेवेन्यू इंक्रीज होगा और आपका कंटेंट पैन इंडिया में स्प्रेड हो जाएगा। दोस्तों स्टोर के रिलेटेड मैं सेपरेट video लेके आऊँगा कि आपने कैसे कंटेंट को अपलोड करना है एंड कैसे आपको अर्निंग होगी। उसके बाद हम यहाँ बैच पे क्लिक करते हैं। बैच पे क्लिक करने के बाद आपने एज ए Teacher प्लस के साइन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपने बैच का नेम क्रिएट कर देना है। जैसे यहाँ पे मैं क्रिएट कर रहा हूँ सुपर Technology. दोस्तों यहाँ पे आपको बैच का कोड शो हो जाएगा और यहाँ पे क्लिक करके आप बैच की स्टार्ट डेट सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद आपने डन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप डन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे बैच क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पे कोर्स ऐड कर सकते हो। कोर्स को सिलेक्ट करके ओके पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपने डन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपको batch start date, batch code, course subject, यहाँ पे सभी डिटेल शो हो जाएंगी। दोस्तों जैसे आप यहाँ बॉटम पे ड्रैग करोगे तो आप यहाँ पे बैच की टाइमिंग्स को सेट कर सकते हो, स्टूडेंट्स को ऐड कर सकते हो कॉन्टैक्ट के थ्रू, मैनुअल भी ऐड कर सकते हो। जिन लोगों ने ऐप को डाउनलोड किया है आपको यहाँ पे उनके phone number and name show हो जाएंगे, तो आप डायरेक्ट यहाँ पे स्टूडेंट्स को ऐड कर सकते हो। यहाँ पे क्लिक करके आप फैकल्टी को ऐड कर सकते हो अगर आप मोर टीचर्स को ऐड करना चाहते हो। दोस्तों स्टूडेंट के साथ कोड शेयर करने के लिए आपने यहाँ व्हाट्सएप पे क्लिक करना है। उसके बाद आपने कॉन्टैक्ट या फिर ग्रुप को सिलेक्ट करना है जिसको आप कोड सेंड करना चाहते हो, तो स्टूडेंट के पास कोड रिसीव हो जाएगा। दोस्तों दूसरी तरफ अभी हम यहाँ स्टूडेंट फ़ोन से ऐप को ओपन करते हैं। जैसे आप एज ए स्टूडेंट ऐप को ओपन करोगे तो आपने यहाँ पे अपना फ़ोन नंबर एंटर कर देना है। दोस्तों आफ्टर that आपने यहाँ पे अपना नेम एंटर करना है। यहाँ पे आपने अपना ईमेल आईडी एंटर कर देना है। दोस्तों नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे शो होगी कि आप as a parent sign in करना चाहते हो या फिर आप एज ए स्टूडेंट। अगर आप एज ए पेरेंट करना चाहते हो आपने इस ऑप्शन को अनेबल कर देना, अदरवाइज आपने इस ऑप्शन को डिसेबल कर देना है and let us get started पे क्लिक कर देना है। तो आपका यहाँ पे एज ए स्टूडेंट भी साइन इन हो जाएगा।
दोस्तों अभी आपने एज ए स्टूडेंट उस कोड पे क्लिक करना है जो टीचर ने आपके साथ शेयर किया है। दोस्तों जैसे आप उस कोड पे क्लिक करोगे तो टीचर के पास यहाँ पे रिक्वेस्ट रिसीव हो जाएगी क्लास में एंटर होने के लिए, और जैसे ही टीचर यहाँ सी ज्वाइन रिक्वेस्ट पे क्लिक करेगा तो टीचर के पास यहाँ पे नेम शो हो जाएगा। उसके बाद टीचर जैसे ही आपको एक्सेप्ट करेगा तो आप बैच में एंटर हो जाओगे। आपको यहाँ पे बैच की सभी डिटेल शो हो जाएंगी जो डिटेल्स टीचर के पास शो हो रही थी। दोस्तों जैसे ही टीचर यहाँ ओवरव्यू पे क्लिक करेगा तो टीचर के पास यहाँ पे शो हो ऑप्शन शो होगी गो लाइव की एंड जूम की। गो लाइव पे क्लिक करके अगर आप मीटिंग को स्केड्यूल करना चाहते हो तो आपने यहाँ स्केड्यूल पे क्लिक कर देना है। एंड अगर आप मीटिंग को इंस्टार्ट करना चाहते हो तो जस्ट आपने यहाँ पे टाइटल एंटर करना, जैसे यहाँ पे मैं एंटर कर रहा हूँ मीटिंग। नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, दोस्तों आप कितने स्टूडेंट्स को अपनी क्लास में ज्वाइन करवाना चाहते हो, जैसे यहाँ पे मैं वन। उसके बाद आप ड्यूरेशन सेट कर सकते हो। दोस्तों यहाँ पे आप अप टू फोर आवर्स तक की मैक्सिमम ड्यूरेशन सेट कर सकते हो एक मीटिंग के लिए। उसके बाद आप यहाँ पे क्लिक करके मीटिंग को स्केड्यूल कर सकते हो। अगर आप मीटिंग को स्केड्यूल करना चाहते हो तो आप यहाँ पे क्लिक करके डेट एंड टाइम सेट कर सकते हो। उसके बाद आप यहाँ एसएमएस पे टिक करके स्टूडेंट को साथ में एसएमएस भी सेंड कर सकते हो मीटिंग के लिए। उसके बाद आप गो लाइव पे क्लिक करके पिक्चर एंड रिकॉर्ड video को अलाउ करके यहाँ पे मीटिंग को स्टार्ट कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे शो होगी चैट की, माइक्रोफोन की, मीटिंग को एंड करने की, एंड साथ में आप यहाँ पे फोकस को ऑन कर सकते हो एंड कैमरा को स्विच कर सकते हो रियर कैमरा में। और दोस्तों दूसरी तरफ स्टूडेंट भी जैसे यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे तो स्टूडेंट भी यहाँ पे मीटिंग को ज्वाइन कर सकती है। अभी यहाँ पे मैं मीटिंग को लीव कर रहा हूँ और दोस्तों यहाँ पे टीचर भी मीटिंग को एंड कर सकता है। दोस्तों नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे शो हो रही है Zoom Setup की, जहाँ पे क्लिक करके आप जूम के अकाउंट को सेटअप करके जूम के थ्रू भी मीटिंग ले सकते हो। अगर आपको स्क्रीन शेयरिंग करना चाहते हो या आप व्हाइट बोर्ड के थ्रू टीच करवाना चाहते हो। दोस्तों नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे शो हो रही है Mark Attendance. नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे शो हो रही है स्टूडेंट्स की, तो आपके पास यहाँ पे सभी स्टूडेंट्स की लिस्ट शो हो जाएगी। यहाँ पे क्लिक करके आप असाइनमेंट दे सकते हो स्टूडेंट के लिए। जैसे आप यहाँ ऐड असाइनमेंट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप स्टूडेंट को सिलेक्ट कर सकते हो कि आप सभी स्टूडेंट को असाइनमेंट सेंड करना चाहते हो या फिर आप पर्टिकुलर स्टूडेंट को असाइनमेंट सेंड करना चाहते हो। यहाँ पे क्लिक करके आप topic name and submission deadline और उसके बाद आप यहाँ पे अटैचमेंट लगा के स्टूडेंट को असाइनमेंट सेंड कर सकते हो। और दोस्तों दूसरी तरफ स्टूडेंट के पास भी यहाँ पे अटेंडेंस शो होगी, जितने भी स्टूडेंट ने लेक्चर्स अटेंड किए हैं। यहाँ पे क्लिक करके स्टूडेंट टीचर की असाइनमेंट को रिवर्ट कर सकता है। दोस्तों नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे शो हो रही है अनाउंसमेंट की। अनाउंसमेंट पे क्लिक करके आप कोई स्टूडेंट को नोटिस सेंड कर सकते हो। यहाँ पे क्लिक करके आप वॉइस मेमो, डॉक्यूमेंट या फिर इमेज के थ्रू सेंड कर सकते हो। इसी टाइप से स्टूडेंट के पास भी यहाँ पे अनाउंसमेंट में नोटिस शो हो जाएगा। नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे शो हो रही है टेस्ट की। असाइन टेस्ट पे क्लिक करके आपके पास यहाँ पे थ्री टेस्ट शो होंगे, online test, practice test and class test. दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक करके ऑनलाइन टेस्ट स्टूडेंट को दे सकते हो, जिसमें आप हर क्वेश्चन के लिए डिफरेंट टाइमर सेट कर सकते हो, positive marking and negative marking set कर सकते हो। यहाँ पे क्लिक करके आप प्रैक्टिस टेस्ट पे क्लिक करके यहाँ पे आप पिक्चर पे क्लिक कर सकते हो या फिर आप पीडीएफ अपलोड कर सकते हो। ऐड इमेज पे क्लिक करके भी आप टेस्ट ले सकते हो। दोस्तों आप यहाँ पे करेक्ट इनकरेक्ट आंसर एंड यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चंस ऐड करके टेस्ट दे सकते हो। नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे शो रही है क्लास टेस्ट की। इसी टाइप से आप स्टूडेंट्स को क्लास टेस्ट दे सकते हो। यहाँ पे स्टूडेंट्स की आप ऑफलाइन मार्किंग भी कर सकते हो कि जो भी आपने ऑफलाइन टेस्ट लिया था उसके स्टूडेंट के कितने मार्क्स आए हैं। दोस्तों दूसरी तरफ स्टूडेंट के पास भी यहाँ पे टेस्ट के अंडर सभी टेस्ट शो हो जाएंगे, जो भी स्टूडेंट ने टेस्ट यहाँ पे अटेम्प्ट किए हैं या फिर अपकमिंग टेस्ट हैं। दोस्तों नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे शो रही है video की। यहाँ पे क्लिक करके ऐड पे क्लिक करना है। अपने ऐड पे क्लिक करके आप न्यू फोल्डर भी क्रिएट कर सकते हो। न्यू फोल्डर के अंडर आप फिर न्यू video पे क्लिक करके यहाँ पे आप यूट्यूब की video का लिंक पेस्ट कर सकते हो एंड चेक लिंक पे क्लिक करके लिंक अपलोड हो जाएगा। दोस्तों दूसरी तरफ स्टूडेंट पे यहाँ video पे क्लिक करके video देख सकते हैं जो भी टीचर ने स्टूडेंट के साथ शेयर किया है। इस टाइप से टीचर स्टूडेंट्स के साथ अनलिस्टेड video शेयर कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे शो रही है Study Material की। Study Material पे क्लिक करके आप Study Material ऐड कर सकते हो। यहाँ पे आप external link, new folder, upload image या फिर अपलोड डॉक्यूमेंट पे क्लिक करके Study Material अपलोड कर सकते हैं। दूसरे स्टूडेंट के पास भी यहाँ पे Study Material शो हो जाएगा। दोस्तों जैसे आप यहाँ राइट टॉप सेटिंग पे क्लिक करोगे तो आपके पास यहाँ पे ऑप्शन शो होगी फैकल्टी को ऐड करने की। यहाँ पे क्लिक करके आप फैकल्टी को ऐड कर सकते हो। यहाँ पे क्लिक करके आप फैकल्टी को परमिशन दे सकते हो कि आप attendance, announcement, test, batch editing, कौन कौन सी परमिशन आप फैकल्टी को देना चाहते हो। रीऑर्डर टैब्स पे क्लिक करके आप यहाँ पे आइकॉन्स को अनेबल या डिसेबल कर सकते हो अपने अकॉर्डिंगली। दोस्तों होम स्क्रीन पे जैसे ही आप यहाँ थ्री बार्स पे क्लिक करोगे तो आपके पास यहाँ पे ऑप्शन शो होगी एडिट प्रोफाइल की। तो आप यहाँ पे क्लिक करके प्रोफाइल को अपलोड कर सकते हो, यहाँ पे फोटो अपलोड कर सकते हो, यहाँ पे अपनी बेसिक इंफॉर्मेशन अबाउट इंस्टीट्यूट या फिर बैंक डिटेल्स भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो फीस कलेक्ट करने के लिए। नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे शो हो रही है सेटिंग की। सेटिंग पे क्लिक करके आप यहाँ पे साइन आउट भी कर सकते हो। दोस्तों मेन स्क्रीन पे यहाँ पे शो होगा चैट। चैट पे क्लिक करके आप स्टूडेंट के साथ चैट कर सकते हो। का यहाँ पे आप ग्रुप क्रिएट कर सकते हो, कन्वर्सेशन कर सकते हो, ब्रॉडकास्ट कर सकते हो, मल्टी बैच अनाउंसमेंट यहाँ पे आप कर सकते हो। तो दोस्तों आप पर्टिकुलर स्टूडेंट को भी यहाँ पे मैसेज सेंड कर सकते हो अगर आप किसी पर्टिकुलर स्टूडेंट को मैसेज सेंड करना चाहते हो।
ग्रो टैब पे क्लिक करके आपको यहाँ पे टेम्पलेट्स मिलेंगे। इन टेम्पलेट्स की हेल्प से आप अट्रैक्टिव पोस्टर क्रिएट कर सकते हो जिसको आप अपने स्टूडेंट के साथ शेयर कर सकते हो अपने इंस्टीट्यूट की एडवर्टाइजमेंट के लिए, या फिर आप अपने स्टूडेंट के साथ विशेष भी शेयर कर सकते हो।
दोस्तों इस टाइप से आप classplus के साथ कॉन्टैक्ट करके अपनी ऐप क्रिएट करवा के अपने बिजनेस को ग्रो कर, कर सकते हो एंड आप अपने कंटेंट को सेल कर सकते हो।
दोस्तों अगर आपकी classplus या किसी अदर एजुकेशन ऐप के लिए कोई क्वेरी है या कोई सजेशन है तो मेरे video के कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं आपके हर कमेंट का रिप्लाई करूंगा। Thank you for watching, please subscribe my channel for latest updates.